प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। मैं आशा और उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, निरंतर अपनी तैयारी के अंदर व्यस्त होंगे। आज का पहला क्वेश्चन, गणेश्वर सभ्यता के अवशेष चिन्हित उपस्थित हैं। तो गणेश्वर सभ्यता नीम का थाना सीकर, कांतली नदी, कांतली नदी के तट पर सीकर के अंदर गणेश्वर सभ्यता स्थित है। और गणेश्वर सभ्यता की खोज 1900, गणेश्वर सभ्यता की खोज सर्वप्रथम आर सी अग्रवाल के द्वारा की गई थी और 1977-78 में इसका उत्खनन आर सी अग्रवाल और विजय कुमार, विजय कुमार के द्वारा इसका उत्खनन किया था। और गणेश्वर सभ्यता को ताम्र संचय, ताम्र संचय, गणेश्वर सभ्यता को, गणेश्वर सभ्यता को ताम्र जननी, ताम्र जननी और गणेश्वर सभ्यता को पुरातत्व का पुष्कर के नाम से जाना जाता था। गणेश्वर सभ्यता नीम का थाना सीकर में स्थित है और गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के तट पर विकसित हुई। गणेश्वर सभ्यता को ताम्र जननी, ताम्र संचय और पुरातत्व के पुष्कर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस सभ्यता को भारत में सभी ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी या ताम्र संचय के नाम से जाना जाता है? तो गणेश्वर सभ्यता को ताम्र जननी या ताम्र संचय या पुरातत्व का पुष्कर कहा जाता है। और एक हमने पढ़ी थी आड़ सभ्यता, आड़ सभ्यता को ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है। आड़ सभ्यता को ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है और गणेश्वर सभ्यता को ताम्र जननी या ताम्र संचय या पुरातत्व का पुष्कर कहा जाता है। किसको? गणेश्वर सभ्यता। बात करें गणेश्वर सभ्यता को तो इसमें तीन कालखंड के अंदर इसका माने जाते हैं। एक पूर्व हड़प्पाकालीन था, एक पूर्व हड़प्पाकालीन था और एक हड़प्पाकालीन, एक ताम्रयुगीन, एक ताम्र युगीन था। तो गणेश्वर सभ्यता के अंदर तीन प्रकार की संस्कृति के अवशेष प्राप्त होते हैं, एक पूर्व हड़प्पाकालीन के, एक हड़प्पाकालीन के, एक ताम्र युगीन के। और गणेश्वर सभ्यता में निन्यानवे प्रतिशत, गणेश्वर सभ्यता में निन्यानवे प्रतिशत शुद्ध तांबा होता था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित गणेश्वर में ताम्र युगीन सभ्यता के अवशेष पाए जाते हैं? तो कांतली नदी के तट पर गणेश्वर सभ्यता के अवशेष पाए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन, गणेश्वर सभ्यता की खोज किसने की थी? तो गणेश्वर सभ्यता की खोज रतन चंद्र अग्रवाल के द्वारा की गई थी। कब की? उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर ईस्वी में खोज की गई थी। उसके बाद में रतन चंद्र अग्रवाल और विजय कुमार, विजय कुमार के द्वारा गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन किया था। और गणेश्वर सभ्यता के अंदर मुख्य रूप से यहाँ पर मृदभांड मिले, मृदभांड मिले और वह कपिसवर्णी, कपिसवर्णी मृदभांड या गेरिक रंग के मृदभांड गणेश्वर सभ्य गणेश्वर सभ्यता से प्राप्त हुए। उसे बोलते हैं O C P culture, ochre colour और पोर्टेड यहाँ से प्राप्त हुए थे। अगला क्वेश्चन, गणेश्वर सभ्यता किस काल से संबंधित है? गणेश्वर सभ्यता ताम्र कांस्य काल से संबंधित है। और गणेश्वर सभ्यता के अंदर तीन कालखंड है। पहला कालखंड और गणेश्वर सभ्यता 2800 ईसा पूर्व है। गणेश्वर सभ्यता 2800 ईसा पूर्व है। गणेश्वर सभ्यता के अंदर तीन कालखंड है। एक तो पूर्व हड़प्पाकालीन, पूर्व हड़प्पाकालीन, एक हड़प्पाकालीन और एक ताम्र युगीन, एक ताम्र युगीन, तीन कालखंड के अंदर है। गणेश्वर सभ्यता से प्राप्त मृदभांड किस प्रकार के थे? तो गणेश्वर सभ्यता से प्राप्त मृदभांड गिरिक वर्णी मृदभांड या कपिस वर्णी मृदभांड या ओसीपी कल्चर प्रकार के मृदभांड गणेश्वर सभ्यता से प्राप्त होते हैं। और जो चित्रित दूसर जो मृदभांड है ये मुख्य रूप से लो युगीन सभ्यता के अंदर प्राप्त है। लो युगीन सभ्यता के अंदर पी डब्ल्यू जी प्रकार की संस्कृति जो लो युगीन सभ्यता के अंदर यानी कि लो युगीन सभ्यता के अंदर प्राप्त होते हैं। और गेरिक वर्णी मृदभांड या कपिस वर्णी मृदभांड या ओसीपी कल्चर, ओसीपी कल्चर जो मिलते हैं ये गणेश्वर सभ्यता के अंदर प्राप्त होते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन सही सुमिलित नहीं है। बागोर सभ्यता जहां सूक्ष्म पाषाण उपकरण प्राप्त हुए, जी हाँ बागोर सभ्यता भीलवाड़ा में है। बागोर सभ्यता भीलवाड़ा के अंदर है। कोठारी नदी, कोठारी नदी के तट पर है। बागोर सभ्यता एक मध्य पाषाणकालीन स्थल माना जाता है। बागोर सभ्यता की खोज वी एन मिश्र के द्वारा की गई थी। वी एन मिश्र के द्वारा इसकी खोज की गई थी। बागोर सभ्यता में प्राचीन कृषि के साक्ष्य मिलते हैं। बागोर सभ्यता में प्राचीन पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। और बागोर सभ्यता के अंदर एक महिला जिसके गले में हड्डी व पत्थरों का हार प्राप्त होता है, कहां से? बागोर सभ्यता से। और ये कोठारी नदी के तट पर भीलवाड़ा में स्थित है। इसका मतलब पहला कथन तो सही है। दूसरा कथन है कि कालीबंगा में दुर्गीकरण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जी हाँ, कालीबंगा में दुर्गीकरण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। और राजस्थान की दो ही सभ्यता हैं जहां से दुर्गीकरण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। एक तो कालीबंगा के से दुर्गीकरण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, एक बालाथल सभ्यता उदयपुर, वहां से दुर्गीकरण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तीसरा है कि गणेश्वर से काले चमकीले मृदभांड प्राप्त होते हैं। जी नहीं, गणेश्वर से काले चमकीले मृदभांड नहीं प्राप्त होते। गणेश्वर से गेरू वर्णित मृदभांड या कपिस वर्णी मृदभांड या ओसीपी कल्चर के मृदभांड प्राप्त होते हैं, न कि काले चमकीले मृदभांड। इसका आंसर हुआ तीन नंबर का। बेरार से बौद्ध विहार प्राप्त हुए। जी हाँ, बेरार सभ्यता से बौद्ध मठ भी प्राप्त हुए, मौर्यकालीन अवशेष भी प्राप्त हुए, महाभारतकालीन अवशेष भी प्राप्त हुए। यहाँ पर गोल चैत्य गृह भी प्राप्त हुआ और बौद्ध विहार भी प्राप्त हुआ। यहाँ पर शंख लिपि के प्रमाण भी प्राप्त हुए। यहाँ पर चित्रित शिलाश्म प्राप्त हुए थे। ये कहाँ से प्राप्त हुए थे? बेरार सभ्यता से प्राप्त हुए थे। तो ये भी सही है। तो इसका आंसर सही नहीं है, तो तीन नंबर इसका सही नहीं है। अगला क्वेश्चन, बेराट, इससे पहले एक बार गणेश्वर सभ्यता को वापस पूरा देख लेते हैं कि गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के तट पर, और ये मुख्य रूप से दो, इसके तीन कालखंड थे, एक पूर्व हड़प्पाकालीन, एक हड़प्पाकालीन, एक ताम्रयुगीन। यहाँ से शुद्ध निन्यानवे प्रतिशत तांबा उत्पादन होता था और यहाँ से तांबे का निर्यात किया जाता था मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के अंदर। और इसे मुख्य रूप से गणेश्वर सभ्यता को ताम्र जननी, ताम्र संचय या पुरातत्व के पुष्कर के नाम से जाना जाता था। और ये 2800 ईसा पूर्व यहाँ से तांबे के अवशेष प्राप्त होते हैं। और गणेश्वर सभ्यता की खोज आर सी अग्रवाल के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी, लेकिन इसका उत्खनन शुरू किया था उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के अंदर आर सी अग्रवाल, रतन चंद्र अग्रवाल और विजय कुमार के द्वारा। और एक इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि गणेश्वर सभ्यता से केवल जो भवन होते थे, उस वो भवन यहाँ के जो बांध होते थे केवल पत्थर का प्रयोग होता था। क्या होता था? केवल पत्थर का प्रयोग होता था, कहीं पर भी ईंटों का प्रयोग नहीं होता था। ये गणेश्वर सभ्यता। अगला क्वेश्चन, बेराट प्राचीन काल में राजधानी थी। बेराट मत्स्य जनपद की राजधानी थी, यानी कि मत्स्य जनपद था और जिसकी राजधानी विराटनगर या बेराट होती थी। और ये बेराट जयपुर के अंदर है, जयपुर में, और वर्तमान में ये कोटपुतली के अंदर आता है। कहाँ आता है? कोटपुतली के अंदर। और बेराट सभ्यता जो कि बाणगंगा नदी के तट पर विकसित हुई, बाणगंगा, बाणगंगा नदी के तट पर विकसित हुई। और बेराट सभ्यता की खोज किसने की? तो यहाँ इसका उत्खनन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर दयाराम साहनी के द्वारा और उसके बाद में इसका उत्खनन कार्य उन्नीस सौ बासठ तिरसठ ईस्वी के अंदर नील रतन बनर्जी व कैलाश नाथ दीक्षित के द्वारा इसका उत्खनन किया गया था। बेराट सभ्यता के तीन उत्खनन करता है, एक तो दयाराम साहनी, नील रतन बनर्जी और कैलाश कैलाश नाथ दीक्षित, दया का नीला कलश, ट्रिक से याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, बेराट से संबंधित सही नहीं है। बेराट मुख्य रूप से कौन कौन सी पहाड़ियों पर है? बेराट भीम की डूंगरी, बीजे की डूंगरी, महादेव की डूंगरी और गणेश डूंगरी। गणेश डूंगरी डूंगरी पर क्या क्या है? बेराट सभ्यता विकसित हुई और राव जी की डूंगरी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि राव जी की डूंगरी का कोई संबंध बेराट सभ्यता से नहीं है। तो बेराट सभ्यता का संबंध बीजे की पहाड़ियों से, भीम की डूंगरी से, महादेव की डूंगरी से, गणेश डूंगरी से संबंध रखता है। और बेराट सभ्यता से मौर्यकालीन मौर्यकालीन अवशेष प्राप्त होते हैं और अशोक के समय, अशोक के समय के यहाँ दो अभिलेख प्राप्त होते हैं, एक तो बेराट का अभिलेख और एक जिसे बोलते हैं भाब्रू का अभिलेख। भाब्रू का अभिलेख जो कैप्टन बर्ट के द्वारा अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर खोजा गया, किसके द्वारा? कैप्टन कैप्टन बर्ट के द्वारा अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर भाब्रू शिलालेख खोजा गया था, जो कि मौर्यकालीन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, दयाराम साहनी, नील रतन बनर्जी, कैलाश नाथ दीक्षित किस सभ्यता के मुख्य भूमिका निभा रही, यानी कि इसका उत्खनन करता कौन थे? तो ये बेराट सभ्यता से उत्खनन करता थे और दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ सत्तीस सैंतीस में उत्खनन किया था। उसके बाद में नील रतन बनर्जी व कैलाश नाथ दीक्षित ने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ ईस्वी में इसका उत्खनन किया था। और ये बाणगंगा नदी के तट पर स्थित है। बाणगंगा नदी के आसपास ये विकसित हुई थी और ये मुख्य रूप से बीजे की डूंगरी, महादेव की डूंगरी, गणेश की डूंगरी और भीम की डूंगरी के आसपास ये विकसित यानी कि स्थित है और वर्तमान में ये कोटपुतली जिले के अंदर स्थित है। और इसके अलावा आठ सभ्यता का जो उत्खनन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के अंदर अक्षय कीर्ति व्यास के द्वारा, फिर उन्नीस सौ चौवन में आर सी अग्रवाल, रतन चंद्र अग्रवाल के द्वारा, फिर उन्नीस सौ बासठ तिरसठ ईस्वी में इसका उत्खनन एस डी सांकलिया के द्वारा किया गया था। बेराट सभ्यता हो गया। गिलुंड सभ्यता गिलूंड सभ्यता राजसमंद जिले में बनास नदी के आसपास विकसित हुई थी और बागोर सभ्यता भीलवाड़ा के अंदर स्थित है, जो कि कोठारी नदी के तट पर स्थित है और जिसका उत्खनन वी एन मिश्र के द्वारा किया गया था। और ये मध्य पाषाणकालीन या यहाँ पर लघु सूक्ष्म या लघु या माइक्रोलिथ या सूक्ष्म प्रकार के पाषाण उपकरण प्राप्त हुए और बागोर सभ्यता से जो कि प्राचीन कृषि के साक्ष्य प्राप्त हुए। यहाँ पर प्राचीन पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त कहाँ से होते हैं? बागोर सभ्यता से। अगला क्वेश्चन, बीजे की पहाड़ियां मौर्यकालीन स्तूप चैत्य का एक खंडहर जिसका निर्माण बारी बारी से एक लकड़ी के 26 स्तंभों व ईंट के चूने के पत्थर से प्लास्टर किए हुए पेंदलों से हुआ है, वह कहाँ स्थित है? तो मौर्यकालीन स्तूप है और मौर्यकालीन स्तूप का संबंध बेराट सभ्यता से है। बेराट सभ्यता के अंदर मौर्यकालीन अवशेष अशोक के दो अभिलेख प्राप्त हुए, एक तो बेराट का अभिलेख बोलते हैं और एक भाब्रू अभिलेख बोलते हैं। और भाब्रू अभिलेख अशोक के समय का था और इसकी खोज अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर, अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर कैप्टन बर्ट के द्वारा इसकी खोज की गई थी। और इस मौर्यकालीन सभ्यता से कुछ सिक्के प्राप्त हुए थे। इस मौर्यकालीन सभ्यता से कुल 36 मुद्राएं प्राप्त हुई, 36 मुद्राएं प्राप्त हुई। इस 36 मुद्राओं में से पांच मुद्राएं, सॉरी आठ मुद्राएं, कितनी मुद्रा, आठ मुद्राएं जो कि चांदी, चांदी की पंच मारक मुद्राएं थी, पंच मारक मुद्राएं थी जो सूती वस्त्र से बंधी हुई थी, सूती वस्त्र से बंधी हुई थी, सूती वस्त्र से बंधी। कुल 37 मुद्राएं थी, उसमें से 8 चांदी की पंचमारक मुद्राएं जो कि सूती वस्त्र में बंधी हुई मिली या यहाँ से प्राप्त हुई थी। और इसमें से 28 मुद्राएं, 37 में से 28 मुद्राएं इंडो ग्रीक शासकों की थी, इंडो ग्रीक शासकों की थी। और इन 28 मुद्राओं में से 16 मुद्राएं यूनानी राजा मेनांडर की थी, यूनानी राजा मेनांडर की थी, मेनांडर की यहाँ से मुद्राएं प्राप्त होती हैं। तो कुल बेराट सभ्यता से कितनी मुद्राएं प्राप्त होती हैं? 37। उसमें से 8 मुद्राएं चांदी की पंचमारक मुद्राएं थी जो सूती वस्त्र में बंधी हुई प्राप्त होती हैं और 28 मुद्राएं इंडो ग्रीक शासकों की थी। उस 28 मुद्रा में से 16 मुद्रा यूनानी राजा मेनांडर की थी। और राजस्थान में ऐसी दो ही सभ्यता है जहां पर सूती वस्त्र के अवशेष प्राप्त होते हैं, एक तो बेराट सभ्यता और एक बालाथल सभ्यता। बालाथल सभ्यता जो कि उदयपुर में है। यहाँ राजस्थान की ऐसी दो ही सभ्यता हैं जहाँ से सूती वस्त्र के अवशेष प्राप्त होते हैं, और एक तो बालाथल सभ्यता जो कि उदयपुर में है और एक बेराट सभ्यता जो कि जयपुर में, जहाँ पर चांदी के 8 पंचमारक मुद्राएं मिली थी जो कि सूती वस्त्र में बंधी हुई मुद्राएं प्राप्त हुई थी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मत्स्य की राजधानी थी जिसका उल्लेख महाभारत में एक राज्य के रूप में किया गया था, जो जयपुर, अलवर व भरतपुर के हिस्सों तक फैली हुई थी, जिसका नाम था विराट नगर या बेराट सभ्यता। और बेराट सभ्यता के अंदर मौर्यकालीन के अवशेष मिलते हैं, मौर्यकालीन के अवशेष मिलते हैं। इसके अलावा महाभारत महाभारत काल के अवशेष मिलते हैं, यानी कि महाभारत काल के समय के अवशेष भी मिलते हैं। और कहा जाता है कि पांडवों ने यहाँ पर एक वर्ष तक अज्ञातवास बिताया था और यहाँ से मुख्य रूप से बौद्ध मठ प्राप्त होते हैं। कहाँ से? बेराट सभ्यता से बौद्ध मठ प्राप्त होते हैं। और यहाँ से जो भाब्रू अभिलेख मिला था, इस भाब्रू अभिलेख के नीचे ब्राह्मणी लिपि के अंदर तीन शब्द लिखे हुए, एक का नाम है शंख, धम और संघ धम। तीन नाम थे, एक तो बुद्ध, संघ और धम, तीन शब्द यहाँ से प्राप्त होते हैं जो कि बौद्ध काल के संबंधित थे, भगवान बुद्ध से संबंधित थे, जो कि ब्राह्मणी लिपि में लिखे गए थे। अगला क्वेश्चन, बेराट विराट में प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया था? तो बेराट सभ्यता का प्रथम बार उत्खनन उन्नीस सौ सत्तीस सैंतीस ईस्वी में कैप्टन बर्ट के सॉरी दयाराम साहनी के द्वारा उन्नीस सौ सत्तीस सैंतीस ईस्वी में दयाराम साहनी के द्वारा बेराट सभ्यता का उत्खनन किया जाता है। उसके बाद में उन्नीस सौ बासठ तिरसठ ईस्वी में नीलरतन बनर्जी और कैलाश नाथ दीक्षित के द्वारा इसका उत्खनन किया जाता है। अगला क्वेश्चन, बेराट में किस सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए? तो बेराट में मौर्यकालीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए। बेराट में महाभारतकालीन अवशेष प्राप्त हुए। बौद्ध धर्म से संबंधित अवशेष प्राप्त हुए। यहाँ पर सत्तीस मुद्राएं प्राप्त हुई। यहाँ पर उत्तर गुप्तकालीन, उत्तर गुप्त कालीन शंख लिपि के प्रमाण मिलते हैं। उत्तर गुप्तकालीन शंख लिपि के प्रमाण मिलते हैं और यहाँ पर शैल्य चित्रित मिलते हैं। चित्रित कैसे? शैल्य चित्र के साक्ष्य मिलते हैं। शैल्य चित्र के, शैल्य चित्र के साक्ष्य भी प्राप्त कहाँ से होते हैं? बेराट सभ्यता से। अगला क्वेश्चन, किस स्थल से इंडो ग्रीक शासकों के 28 सिक्के प्राप्त होते हैं? नगरी कहाँ है? चित्तौड़ में। बेराट कहाँ है? जयपुर में। नगर कहाँ है? टोंक में। और रेड कहाँ है? टोंक में। तो ये बेराट सभ्यता जहाँ सत्तीस मुद्राएं होती हैं, उसमें से आठ पंचमारक मुद्राएं प्राप्त होती चांदी की, जो सूती वस्त्र में बंधी हुई प्राप्त होती है, और 28 जो इंडो ग्रीक शासकों के सिक्के होते हैं, और इस 28 सिक्कों में से 16 सिक्के यूनानी राजा मेनांडर के, वो भी बेराट सभ्यता से प्राप्त होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थल से यूनानी शासक मिनांडर के सोलह सिक्के प्राप्त हुए थे? कितने? सोलह सिक्के। किसके? यूनानी शाखा, यानी कि यूनानी शासक मिनांडर के हुए थे, तो बेराट से प्राप्त होते हैं। अभी हमने देखा नगरी कहाँ है? चित्तौड़ में, रेट टोंक में और नगर भी टोंक के अंदर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस उत्खनन स्थल से चांदी द्वारा पंचमार्क प्राप्त होती? और ये पंचमार्क मुद्राएं कितनी थी? आठ थी। और कहां से प्राप्त होती हैं? बेराट सभ्यता से प्राप्त होती है। और हमने बात की थी एक कालीबंगा <clears throat> एक कालीबंगा सभ्यता, कालीबंगा सभ्यता और एक बेराट सभ्यता से स्वास्तिक चिन्ह प्राप्त होता है। कहां से? ये स्वास्तिक, स्वास्तिक जो चिन्ह प्राप्त होता है ये मुख्य रूप से एक कालीबंगा से भी प्राप्त होता है और एक बेराट से भी प्राप्त होता है। तो ये भी एक कॉमन चीज याद रखना कि स्वास्तिक का चिन्ह राजस्थान की कौन कौन सभ्यता से प्राप्त हुआ, तो बेराट से और कालीबंगा से। अगला क्वेश्चन, भीम की डूंगरी, गणेश की डूंगरी राजस्थान की किस सभ्यता से संबंधित है? तो ये मुख्य रूप से बेराट सभ्यता से संबंधित है। किससे? तो ये बेराट सभ्यता से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, आज के लिए बस इतना ही, फिर और क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे।